दोस्तों, अगर आप बालों को अच्छा होल्ड देना चाहते हो तो hair spray आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाती है। और इस वीडियो में हम GATSBY की एक hair spray का रिव्यू करने वाले हैं, जिसका नाम है ultra hard level seven hair spray. चलिए स्टार्ट करते हैं इस रिव्यू को। तो ये hair spray आती है इस 250 ml की मेटेलिक पैकेजिंग में, जो कि दिखने में काफी खूबसूरत लग रही है और इसका ये गोल्डन कलर इसको प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर रहा है। इसके ऊपर लिखा गया है कि ये hair spray ultra hard है और इसका लेवल है सेवन। अब दोस्तों, इसके ऊपर ये जो level 7 लिखा गया है ये बेसिकली क्या चीज़ है, पहले मैं आपको बता दूं कि बालों में होल्ड के लिए हम जो भी प्रोडक्ट यूज करते हैं उसका एक लेवल असाइन किया जाता है। तो बेसिकली ये जो लेवल्स हैं ये एक्चुअली होल्डिंग पावर है। hair spray का जितना हाई लेवल होगा उतनी अच्छी उसकी होल्डिंग पावर होगी। जैसे अगर आपको बालों में कम होल्ड चाहिए तो आप उस hair spray को चूज करोगे जिसका लेवल कम होगा। अगर आपको बालों में ज्यादा होल्ड चाहिए तो आप उस hair spray को चूज करोगे जिसका लेवल ज्यादा होगा। और इस hair spray का लेवल है सेवन, तो इससे आपको काफी तगड़ा होल्ड मिलने वाला है, मतलब बालों को ये काफी स्ट्रॉन्ग होल्ड प्रोवाइड करेगी। और जब आगे वीडियो में मैं इसको यूज करूंगा तो आप खुद देखना कि इसका होल्ड कैसा होता है। चलिए दोस्तों, पहले मैं बता देता हूं इस hair spray के कुछ फीचर्स। इससे आपको मेन पांच फीचर्स मिल रहे हैं। पहला फीचर है कि इस hair spray से आपको long lasting hold मिल रहा है। बालों को जिस भी हेयर स्टाइल में आपने सेट कर लिया, आपका वो हेयर स्टाइल काफी घंटों तक वैसा ही रहेगा। इसका दूसरा फीचर है कि ये बालों में कोई भी residue नहीं छोड़ती। नॉर्मली क्या होता है कि काफी सारे हेयर प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिसे हम बालों में यूज करते हैं तो थोड़ी देर बाद बालों में एक व्हाइट कलर की पपड़ी सी बन जाती है, मतलब एक residue छोड़ देता है जिससे बालों की लुक खराब हो जाती है। लेकिन इस hair spray से आपको ऐसा नहीं होगा। इसका तीसरा फीचर है कि इससे आपको कोई भी Stickiness इफेक्ट नहीं मिलेगा, मतलब बालों में आपको कोई भी चिपचिनाहट फील नहीं होगी। इसका अगला फीचर है कि ये बालों में शाइन प्रोवाइड करती है, मतलब बालों में जो चमक होती है वो भी इस hair spray से आ जाती है। इसका लास्ट फीचर है कि ये बालों को सन की जो हार्मफुल यूवी रेज हैं उससे प्रोटेक्ट करती है, मतलब बालों को डैमेज होने से बचाती है। चलिए दोस्तों, अब मैं यूज करता हूं इस hair spray को, लेकिन यूज करने से पहले कुछ बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना होता है, क्योंकि दोस्तों कोई भी hair spray है वो फ्लेमेबल होती है, मतलब इजीली फायर को कैच कर लेती है। तो ऐसा ना हो कि आप hair spray का यूज कर रहे हो और आपका जो दोस्त है वो साइड में खड़कर बीड़ी फूक रहा हो। तो जब भी आप hair spray का यूज करें ध्यान रखना है कि आपके आसपास फायर नहीं होनी चाहिए। और hair spray को यूज करने के लिए सबसे पहले अपने hair spray को अच्छे से शेक कर लेना है, बालों को अपने पसंदीदा हेयर स्टाइल में सेट कर लेना है। उसके बाद इसे बालों से 30 सेंटीमीटर दूर होल्ड करना है और बालों पे अप्लाई कर लेना है। इसे सारे बालों पे अप्लाई करने की जरूरत नहीं होती। बालों के जिस एरिया पे आपको लगता है कि यहाँ पे होल्ड की जरूरत है वहां पे आप hair spray का यूज कर सकते हैं। और जैसे आप इस hair spray का यूज कर लोगे तो बालों में आपको तुरंत शाइन नजर आ जाएगी और उसके बाद आप देखोगे कि बालों में काफी अच्छा होल्ड आ जाएगा, मतलब आपके जो बाल हैं वो एक जगह स्थिर हो जाएंगे। फिर चाहे आप कैसे भी मूव करो आपके जो बाल हैं वो वैसे ही स्टिल रहेंगे। और दोस्तों इस hair spray से level 7 का होल्ड मिल रहा है तो अल्ट्रा लेवल का होल्ड आपको मिल जाता है, मतलब एक बहुत ही अच्छा होल्ड बालों में आ जाएगा। तो पार्टीज में अगर आप जा रहे हो तो वहां पे आप कैसे भी हिल रहे हो, आपके जो बाल हैं वो नहीं हिलेंगे, मतलब बाल जो हैं एक जगह स्टिर हो जाएंगे। तो अगर आप बालों में ज्यादा होल्ड देखना चाहते हो उस केस में ये hair spray आपके लिए बहुत अच्छी चॉइस बन जाती है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स को। तो इसमें भी बाकी hair spray के जैसे काफी हार्मफुल इंग्रेडिएंट्स यूज किए गए हैं, मतलब काफी खतरनाक इंग्रेडिएंट्स इसमें डाले गए हैं जो कि क्षमता रखते हैं बालों को डैमेज करने की। अगर आप इस hair spray को भी डेली यूज करने लग जाओगे तो आपके जो बाल हैं वो डैमेज हो सकते हैं। तो मेरी एडवाइस रहेगी कि आप इस hair spray को तभी यूज कीजिए जब इसकी जरूरत हो, जैसे किसी पार्टी फंक्शन में अगर आपने जाना है तो तब आप इसका यूज कर सकते हैं। और अगर आपके बालों की हेल्थ अच्छी है तो आप इसे हफ्ते में दो बार यूज कर सकते हैं। ज्यादा बार अगर आप यूज करोगे तो बालों की जो हेल्थ है वो कमजोर पड़ जाएगी और एक स्टेज ऐसी भी आ जाएगी कि आपके जो बाल हैं वो टूटना शुरू हो जाएंगे। तो मेरी एडवाइस है कि डेली आप इसका यूज मत कीजिए, जब ज्यादा जरूरत हो तभी आप hair spray का यूज कीजिए। चलिए दोस्तों देखते हैं इसके प्राइस को। तो ये hair spray आती है 250 ml की क्वांटिटी में, जो कि काफी लंबा टाइम चल जाएगी। और यहाँ पे जो इसका प्राइस लिस्टेड है वो है 270 रुपीज। और अगर आप इस hair spray को खरीदना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स प्रोवाइडेड हैं, उन लिंक्स की मदद से आपको ये hair spray काफी ज्यादा सस्ते प्राइस में मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को ना अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि वो लोग भी इस hair spray के बारे में जान सकें। और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है आप उसे नीचे कॉमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। दोस्तों जल्दी मिलेंगे एक और नए प्रोडक्ट रिव्यू के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।